तो यहाँ पे बात करते हैं जो पहले नंबर पर रहा हुआ है USA, United States of America, जो कि 40 गोल्ड मेडल, 44 सिल्वर मेडल और 42 ब्रॉन्ज मेडल के साथ में टोटल 126 मेडल्स जीत करके यह पहले स्थान पर रहा, यानी कि फर्स्ट में जो रहा वह यूएसए रहा। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ध्यान देना ही देना है। साथ साथ चाइना जो है वह सेकेंड नंबर पर रहा, तो यह क्या किया, तो यह भी 40 गोल्ड जीता है, गोल्ड में दोनों बराबर रहा, लेकिन टोटल में मेडल्स की बात करते तो वह अमेरिका आगे रहा। तो चाइना 40 गोल्ड मेडल, 27 सिल्वर मेडल और 24 ब्रॉन्ज मेडल के साथ टोटल 91 मेडल्स के साथ में सेकेंड नंबर पर रहा चाइना। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तीसरा देश जो रहा वह 20 गोल्ड मेडल के साथ में 12 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज मेडल के साथ में टोटल 45 पदकों के साथ जापान रहा। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे कि पहले नंबर पर यूएसए, दूसरे नंबर पर चाइना और तीसरे नंबर पर जापान। यूएसए और चाइना दोनों ने 40-40 गोल्ड मेडल जीते हैं, ये भी आप लोग याद रखेंगे। और जो पहले नंबर पर रहा यूएसए, ये तो आप लोगों को याद रखना ही है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फर्स्ट कंट्री कौन रहा जो कि पेरिस ओलंपिक 2024 में रहा, तो वह होगा यूएसए। तो इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग आगे देखते हैं भारत जो है पेरिस ओलंपिक 2024 में, तो भारत से रिलेटेड यहाँ पे जो है जानकारी को देखते हैं कि पेरिस ओलंपिक में कैसे क्या रहा, क्या क्या चीज़ें हुई। भारत की तरफ से 117 एथलीटों ने 16 खेलों में भाग लिया था, तो टोटल 16 स्पोर्ट्स में 117 एथलीट भाग लिए थे भारत की तरफ से, ये आप लोग याद रखेंगे। ओपनिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक पी वी सिंधु और शरद कमल रहे। तो ओपनिंग सेरेमनी होता है उसमें हर एथलीट जो होता है अपने देश का प्रतिनिधित्व करता है, तो भारतीय ध्वजवाहक के रूप में भी यहाँ पर पी वी सिंधु और शरद कमल रहे। तो हर साल जो हर बार जो होता है उसमें ध्वजवाहक के रूप में भी यहाँ पे ओपनिंग सेरेमनी किया जाता है, तो इसमें जो भारतीय ध्वजवाहक रहे वह पी वी सिंधु और शरद कमल रहे। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन ध्वजवाहक रहे ओपनिंग सेरेमनी में, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओलंपिक खेलों में कुल छः मेडल प्राप्त कर भारत इकहत्तरवां स्थान पर रहा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टोटल जो है छः मेडल्स इस बार जीते हैं भारतीय एथलीटों ने और इकहत्तरवां पोजीशन रहा इस बार जो है भारत का, ये भी आप लोग याद रखेंगे। टोटल छः मेडल जीते हैं और इकहत्तरवां स्थान रहा, सेवेंटी वन पोजीशन रहा। तो ये भी है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यहाँ से भी, टोटल कितने मेडल जीते हैं या तो फिर कितना स्थान रहा, इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर भारत की तरफ से पदक विजेता कौन कौन रहे, यानी कौन कौन मेडल विनर रहे। तो यहाँ पर बात करते हैं एक एक करके सारी चीज़ों को। तो पहला है फर्स्ट जो है मनु भाकर।
इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया 10 metre women's air pistol shooting में। तो यह फ़र्स्ट मेडल जो है भारत को दिलाया, कौन दिलाया है? तो यह मनु भाकर ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। ये भी आप लोगों को याद रखना। और कौन से खेल में? तो ये 10 मीटर वोमेन्स एयर पिस्टल में। तो फ़र्स्ट मेडल जिताने वाली कौन रही? तो मनु भाकर रही। ये इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आगे देखते हैं सेकंड नंबर में कौन जीताया? तो वह मनु भाकर प्लस सरबजोत सिंह। तो इन दोनों ने मिलकर के ब्रॉन्ज मेडल जिताया 10 metre air mixed pistol shooting में। तो ये भी ध्यान रखेंगे कि ब्रॉन्ज मेडल ही मनु भाकर और सरब सरबजोत सिंह जो है मिक्स्ड एयर पिस्टल शूटिंग में दिलाए हैं। तीसरे नंबर पर जो है पदक दिलाया हुआ है स्वप्निल कुसाले, जो कि ब्रॉन्ज मेडल दिलाए और यह पचास metre rifle three position shooting में। तो ये भी ध्यान रखेंगे कि ब्रॉन्ज मेडल ही स्वप्निल कुसाले के द्वारा जिताया गया पचास metre rifle three position shooting में। चौथा पदक जो आया भारतीय हॉकी टीम के द्वारा लाया गया ब्रॉन्ज मेडल और यह मेंस हॉकी गेम में। तो ये भी याद रखें कि भारतीय हॉकी टीम ब्रॉन्ज मेडल दिलाया मेंस हॉकी गेम में। आगे देखते हैं नीरज चोपड़ा, जो कि सिल्वर मेडल इस बार जीते मेंस जेवलिन थ्रो मुकाबले में। तो ये भी याद रखेंगे कि नीरज चोपड़ा जो कि silver medal men's javelin throw में दिलाए। छठा जो पदक रहा, मेडल रहा, वह अमन सहरावत के द्वारा लाया गया ब्रॉन्ज मेडल। तो ब्रॉन्ज मेडल लाया गया अमन सहरावत के द्वारा मेंस संतावन के जी रेसलिंग में। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि 57 के जी मेंस रेसलिंग में अमन सहरावत के द्वारा ब्रॉन्ज मेडल लाया गया। तो इस प्रकार से टोटल छः मेडल इस बार भारत ने जीता और इकहत्तरवें स्थान पर रहा। तो इन सारी चीज़ों को आप लोग याद रखेंगे। तो पहला जो पदक दिलाया वह मनु भाकर ने दिलाया, ये भी याद रखेंगे। और लास्ट में जो दिलाया वह अमन सहरावत के द्वारा दिलाया गया, ये भी आप लोग याद रखेंगे। अब दोस्तों आगे थोड़ी सी और कुछ हम लोग जानकारी को देख लेते हैं। क्लोजिंग सेरेमनी की बात करते हैं तो ये ग्यारह अगस्त को हुआ और आईओसी प्रमुख जो है वह थॉमस बाक हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के जो प्रमुख है वह थॉमस बाक हैं। आगे है कि पेरिस के मेयर एन हिंडाल्गो ने ओलंपिक झंडा को लॉस एंजल्स के मेयर कैरन बास को सौंपा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है पेरिस के जो मेयर रहे एन हिंडाल्गो, उन्होंने ओलंपिक झंडा को जो है लॉस एंजल्स के मेयर कैरन बास को सौंपा। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो नेक्स्ट ओलंपिक गेम्स होगा वह लॉस एंजल्स 2028 में होगा। तो लॉस एंजल्स में जो है अगला ओलंपिक, नेक्स्ट ओलंपिक जो है वह लॉस एंजल्स 2028 में होगा और इसीलिए पेरिस का जो मेयर है उन्होंने ओलंपिक झंडा को लॉस एंजल्स के मेयर को सौंपा था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि अगला जो है ओलंपिक कहाँ होगा, इस प्रकार क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला ओलंपिक जो कहाँ होगा तो वह होगा लॉस एंजल्स में। तो ये आप लोग याद रखेंगे। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं जो कि भारत की ओर से छः पदक जीते गए और अगर हम लोग टोक्यो ओलंपिक की बात करें जो कि 2020 में हुआ था, तो उस हिसाब से इस बार का जो प्रदर्शन रहा वह थोड़ा सा कमज़ोर रहा, थोड़ा सा कम रहा भारत का।
टोक्यो ओलंपिक में टोटल सेवन मेडल जीते थे, उसमें से एक गोल्ड मेडल था। तो इसी कारण से उस वर्ष जो था भारत का रैंक था वह था forty two, sorry forty eight था उस समय का रैंक, लेकिन इस बार ये सेवेंटी वन हुआ है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे कि टोक्यो ओलंपिक में जो था वह फोर्टी एट रैंक था और उसमें एक गोल्ड मेडल था, लेकिन इस बार का जो पेरिस ओलंपिक है इसमें एक भी गोल्ड मेडल नहीं आया था। तो इसी कारण से इस बार का जो रैंक रहा वह थर्टी फर्स्ट रहा और टोक्यो ओलंपिक में जो था वह फोर्टी एट था। तो इस प्रकार से आप लोग सारी चीज़ों को देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है पेरिस ओलंपिक से जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है वह मैंने आप लोगों को बता दिया। हो सकता है आप लोगों को करंट अफेयर्स के रूप में क्वेश्चन पूछा जाए यहाँ पे कोई भी एग्जाम में, तो आप लोग इन सारी चीज़ों को भी ध्यान रखेंगे। तो पेरिस ओलंपिक 2024 के बारे में जो थी वह इस प्रकार से आप लोग ध्यान रखेंगे।